तो भाइयों आज की इस वीडियो में हम आपसे बात करने वाले हैं कि आप fm Whatsapp को V9.90 मतलब कि लेटेस्ट वर्जन में अपडेट कैसे करोगे। भाइयों यहाँ पर मेरा fm Whatsapp अभी ओपन नहीं हो रहा था, तो जैसे ही मैंने इसको लेटेस्ट वर्जन मतलब कि V9.90 में अपडेट किया, यहाँ पर मेरा fm Whatsapp बहुत ही आसानी से मतलब कि यहाँ पर ओपन हो गया है। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ कि आप इसको किस तरीके से लेटेस्ट वर्जन में अपडेट करोगे। एंड भाइयों यदि आपका भी fm Whatsapp open नहीं हो रहा है तो आप उसको किस तरीके से ओपन करोगे। तो भाइयों सिंपली आपको सबसे पहले करना क्या है, यदि आपका fm Whatsapp open होता है या फिर नहीं होता है, आपको सिंपली यहाँ से बैक चले जाना है कुछ इस तरीके से। उसके बाद भाइयों यहाँ पर आपको अपने मोबाइल फ़ोन के किसी एक ब्राउज़र को ओपन करना है। जैसे कि भाइयों मैंने यहाँ पर क्रोम ब्राउज़र ओपन कर लिया। अब सिंपली यहाँ पर आपको सर्च बार में टाइप करना है F M space M O D S, इस तरीके से लिखकर आपको सर्च कर देना है एफ एम मोड्स। जैसे ही आप लिखकर सर्च करोगे यहाँ पर आपके सामने एक वेबसाइट आएगी जिस पर लिखा हुआ है एफ एम मोड्स एंड यहाँ पर लिखा हुआ है फॉर डब्ल्यू ए। सिंपली आपको इसी पर एक बार क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करोगे उसके बाद आपके सामने कुछ इस तरीके के यहाँ पर इंटरफेस आएगा। आपको यहाँ पर थोड़ा वेट करना है। जैसे ही ये साइट यहाँ पर पूरी तरीके से लोड हो जाती है आपको इस तरीके से यहाँ पर नीचे स्क्रॉल करना है। एक चीज़ मैं क्लियर कर दूं कि भाइयों यहाँ पर आपको बहुत ही ज़्यादा ऐड देखने को मिलेंगी, लेकिन भाइयों fm Whatsapp को V9.90 मतलब कि लेटेस्ट वर्जन में अपडेट करने का सिंपली यही जो रियल तरीका है वो यही है। तो सिंपली आपको ऐड तो देखने को मिलेंगे ही। तो यहाँ पर आपको इसको क्लोज कर देना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करोगे उसके बाद यहाँ पर लिखा हुआ है फॉर व्हाट्सअप, आपको इस पर एक बार क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करते हो आपके सामने यहाँ पर हो सकता है कुछ इस तरीके का इंटरफेस आए। आपको सिंपली इसको कैंसिल करना है एंड एक बार बैक बटन प्रेस कर देना है। उसके बाद आपको नीचे की तरफ स्क्रॉल करना है तो यहाँ पर आपको कुछ स्क्रीनशॉट्स होंगे, आपको और नीचे की तरफ स्क्रॉल करना है तो भाइयों यहाँ पर आपको लिखा दिख जाएगा fm Whatsapp एंड भाइयों यहाँ पर लिखा होगा वो होगा ओरिजन, इस पर लिखा हुआ है 9.90 एंड यहाँ पर इस डाउनलोड्स के ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। fm Whatsapp के नीचे जो डाउनलोड्स का ऑप्शन है आपको उसी पर क्लिक कर देना है। तो भाइयों जैसे ही आप इस पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर हो सकता है कि आपके सामने कुछ इस तरीके से इंटरफेस आए, यहाँ पर ये ऐड आ चुकी है। तो सिंपली आपको यहाँ पर कहीं पर भी क्लिक नहीं करना है, आपको सिंपली अपने बैक बटन को प्रेस करना है। उसके बाद फिर से यहाँ पर आपको इसी डाउनलोड वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करोगे यहाँ पर हो सकता है आपके सामने फिर से ऐड आए, आपको फिर से बैक करना है। एंड भाइयों यहाँ पर दो तीन बार जब आप करोगे तो आपके सामने कुछ इस तरीके से इंटरफेस आ जाएगा। क्योंकि भाइयों मैं आपके सामने लाइव प्रूफ fm Whatsapp को अपडेट करके दिखाने वाला हूँ, इसीलिए यहाँ पर मैंने मतलब कि इस तरीके से किया। एंड यहाँ पर ये आपको ऑप्शन मिल जाएगा डाउनलोड्स का, आपको इस पर क्लिक कर देना है।
जैसे ही आप इस पर क्लिक करोगे यहाँ पर आपके सामने फिर से एक ऐड आएगी। ऐड को यहाँ पर ऊपर इस क्रॉस के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। तो जैसे ही आप इस पर क्लिक करोगे यहाँ पर डाउनलोडिंग स्टार्ट हो जाएगी। आपको इस थ्री डॉट के ऑप्शन पर क्लिक करना है एंड भाइयों यहाँ पर आपको इस डाउनलोड्स वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर ये डाउनलोड हो जाएगी फाइल। सिंपली जैसे ही ये फाइल डाउनलोड हो जाती है आपको इस पर एक बार क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपके सामने एक ऑप्शन आएगा अपडेट का, आपको तुरंत अपडेट कर लेना है। तो जैसे ही आप आपने fm Whatsapp को 9.90 मतलब कि लेटेस्ट वर्जन में अपडेट करोगे तो यदि आपका fm Whatsapp open नहीं हो रहा था तो भाइयों ओपन होने लगेगा। एंड भाइयों मतलब किसी भी तरीके की यदि आपको प्रॉब्लम आ रही थी fm Whatsapp में तो वो सभी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएंगी। तो भाइयों इस तरीके से आप भी बहुत ही आसानी से अपने fm Whatsapp को लेटेस्ट वर्जन 9.90 में अपडेट कर सकते हो। एंड भाइयों यदि आपको कोई भी प्रॉब्लम आती है fm Whatsapp से रिलेटेड, आप मुझे कमेंट करना या फिर INSTAGRAM पर डीएम कर सकते हो। मेरा INSTAGRAM USER NAME है rahultechtips01, आप वहां पर डीएम करना, मैं आपके क्वेश्चन का रिप्लाई करने की पूरी कोशिश करूंगा। तो यार तब तक के लिए बाय।